नमस्कार जी मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादियू पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है आमादियू पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमानीपाटी की दिली और पंजाब की सरकारें तह दिल से इमानदार सरकारें हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी प्रदाष्ट नहीं करेंगे जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाओं गाओं जाता था, कस्वों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया तब भी मुझे अरविंद केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाए हमने ब्रिष्टाचार बरदाश्ट नहीं करना मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे चाहे वो अपने हो, हेरा-फेरी करने वाले, चाहे बेगाने हो इसी सिलसले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का, पंजाब सरकार का कैबिनेट मंतरी अपने डपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फ्रोक्त में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था, तो मैंने उसको गमीर्टा से लिया, यह मामला सिर्फ मेरे पास यह है, मीडिया के पास इसकी कोई जान करें नहीं है, विरोधियों के पास इसकी कोई जान करें नहीं है, मैं चाहता तो इसको दबा सकता था, अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्हों ने मुझे पर यकीन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूं उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जो कि सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्हों ने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हों चाहे बेगाने हों जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सब को कहना चाहता हूं कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाम में किसी राजनीतिक पद पर हो चाहे बिपक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बदल गया है अब एक रुपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे